तरह नहीं स्थ में सब्सक्राइब गल कि चानल प्रोडे और साफ़ परिकार छो अब तीसरा वंड इमेज घ्ल गया उसमें अगर बात कीजा तो वह बहुत भेदर बहुत धर ईब्लबाजी जानिमन मिलाण की जिन्होंने 117 रनों के जबदस पारी खेली और जिसमें अगर उनने एक नय रिकार्ड बनाए जिस रिकार्ड के मुताबिक उन्होंने अगर बात की जाए तो सौथ अपरीका का चोथा यहने बलेबाज बन गया जिन्होंने सबसे अजबदस बलेबाजी करते हुए 117 रनों की पारी खेली इससे पहले यह गहरी कस्टन ने 188 रन बनाए थे यूएई के खिलाब याने एर्लेंड की खिलाब 2021 में इसके लावर बात की जाए तो एबी डीवी लेयर ने 106 रनों की पारी कहली थी बंगलादेश की खिलाब 2017 में सवच की बड़ी ख़बर निकल के आ रही है और दूसरी बड़ी ख़बर का होकर अपने कल के आरे इंडिया पाकिस्तान के बीच जो अक्तुबर नावंबर में अगर बात की जाए तो ICC World Cup में मैच खिला जाएगा उसमें अगर बात की जाए तो यह यानि उस वकत यह पांच साल के बाद पहली बार होगा कि इंडिया इंडिया और पाकिस्तान के बीच बहुत ही जबदास रुमांच चेक मैच रहता है सोथ की बड़ी खबर निकल के आ रही है और तीसरी बड़ी खबर का रहे हैं अगर पाकिस्तान की टीम कितनी भी यहने उनके पास अगर बल्ले बाजी और गैन बाजी नहीं भी होगी फिर भी पाकिस्तान की टीम के सामने बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है उनके मताबिक अगर देखा जाए तो इंडिया के पास इस वकत बहुत ही बैतरिन गैन बाजी लाइन अप और बैटिंग लाइन अप है लेकिन फिर भी पाकिस्तान के सामने बहुत ही ज़्यादा प्रेशर रहता है क्याना है बुवनेश्वर कुमार का और चोत्ती बड़ी कपर को करका मनेकल किया रहे एडम जिंपा के अलसाथ की बड़ी कपर करेंगे किना अडम जिंपा का और पांच ये बड़ी कपर को करका मनेकल क्या रहे आई से सी वर्ल्ड कप के अगर बात किजा तो यूए उमान में आई से सी वर्ल्ड कप खेला जाएगा और उमान में छे से ज्यादा मैं अची से हम परेदेखने को मिलेंगे अगर इससे वर्ला करका को बहुती जबतास फाइदा में लिका क्यूंकि अगर देखा चाहिए तो मान में का इंटरनेशनल करकाट ज्यादा नहीं हो रही है और अगर ये छे मुकाबले यानि छे से ज्यादा गादस मुका